Hello everyone, इस वीडियो में हम ये जो जग है ये कैसे बनाते हैं वो देखेंगे सरफेसिंग में। यहाँ पे सबसे पहले हम ड्राइंग रीडिंग करेंगे। यहाँ पे आप देखोगे तो ये टू फिफ्टी की लेंथ है यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद यहाँ पे नीचे ये सेवन पॉइंट फाइव का दिया है, इसका रेडियस सेवन पॉइंट फाइव है, मतलब ये हमें सेंटर पे कंसिडर करना पड़ेगा। यहाँ पे ये वन सेवेंटी फाइव का दिया है और ये वाला टेन का डिस्टेंस दिया है, ये फिफ्टी वन फिफ्टी फोर है। तो हम पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये वन सेवेंटी फाइव का रेडियस, तो यहाँ पर फ्रंट व्यू मैंने लिया वन सेवेंटी फाइव की रेडियस, ये वन सेवेंटी फाइव की रेडियस हो गई। उसके बाद उन्होंने दिया है यहाँ से यहाँ तक फिफ्टी फोर का डिस्टेंस है। एक एक्सिस निकालता हूँ, ये फिफ्टी फोर का डिस्टेंस दिया है, फिफ्टी फोर एंटर। उसके बाद यहाँ से टेन का डिस्टेंस दिया है, स्ट्रेट लाइन रहेगी ये पॉइंट से। उसके बाद सर्कल रहेगा जिसका रेडियस सेवन पॉइंट फाइव दिया है। उसके बाद उसका जो एंड पॉइंट है वो हम टेंजेंट कंसिडर करेंगे और उसके सेंटर से जाएगा।
टेन का पॉइंट जो है वो इससे कोइंसाइड रहेगा। उसके बाद ये हमें आर्क निकालनी है। आर्क का डिस्टेंस उन्होंने यहाँ पे दिया है वन नाइन्टी फाइव का रेडियस वन नाइन्टी फाइव। उसके बाद ये जो पॉइंट रहेगा यहाँ पे इसको कोइंसाइड हो रहा है, तो ये जो पॉइंट है वो हमें सेम यहाँ पे कोइंसाइड करना पड़ेगा, तो वो कंस्ट्रेंट हो जाएगा। हम एक पॉइंट लेंगे इंटरसेक्शन का जो कि कंस्ट्रक्शन मोड में है। ओके, कंस्ट्रक्शन मोड नहीं लोगे तो वो ओपन दिखाएगा स्केच जो है हमारा। अभी यहाँ पे वन सेवेंटी फाइव का ये सर्कल निकाला है। उसके बाद इसकी जो हाइट दी है ये हमें यहाँ पे सिक्सटी टू फिफ्टी की टोटल हाइट है और ये वाला सिक्सटी का सिक्सटी थ्री का डिस्टेंस है। तो यहाँ पे मैं फिर से एक सर्कल निकालता हूँ, इसका रेडियस फिफ्टी फाइव। उसके बाद टोटल हाइट टू फिफ्टी देनी है हमें। तो यहाँ पे मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन निकालता हूँ, ये वाली हाइट टू फिफ्टी की। उसके बाद हमें इतने डिस्टेंसेस दिए, ओके, तो बाकी का हमें एज्यूम करना पड़ेगा। टोटल हाइट जो है टू फिफ्टी की सेवन पॉइंट फाइव से दी है, तो ये two fifty plus seven point five रहेगा, two fifty seven point five. अभी ये जो है ये हमें एज्यूम करना पड़ेगा। हम एज्यूम ऐसे करेंगे कि जैसे ये जो कर्व जो रहेगा ये टेंजेंट रहना चाहिए। ठीक है, तो ये मैं पहले एक डिस्टेंस एज्यूम कर लेता हूँ, उसके बाद ये हम ट्रिम कर लेंगे। इतना पोर्शन हम ट्रिम कर लेंगे। इसकी रेडियस ट्रिम हो गई। ये हम फिर से डायमेंशन देंगे, कंस्ट्रेंट भी इसका टेंजेंसी रहेगा, टेंजेंट हो गया। अभी हमें सेम इसका पॉइंट जो है वो हमें देना पड़ेगा। तो ये टू फिफ्टी तक है पॉइंट, ये वाला टू फिफ्टी सेवन हमने दिया था, तो यहाँ तक ही ये पॉइंट रहेगा। तो ये हम ऊपर का पोर्शन ट्रिम कर लेंगे। इसके रेडियस हम पहले से दिए। तो हमारा इतना पोर्शन हो गया। अभी ये जो पॉइंट है ये यहाँ से कितना दिया है वो देखते हैं हम। ये वाला एक नाइन्टी का डायमीटर दिया है, ओके, ये पॉइंट से ये पॉइंट तक, ये अंदर का, और ऊपर का जो है ये वन ट्वेंटी का दिया है। तो ये हमने डिस्टेंस दिया था, ये हम यहाँ पे देंगे। नाइन्टी का डायमीटर है, फोर्टी फाइव की रेडियस हो गई, यहाँ पे ये फोर्टी फाइव एंटर। उसके बाद ये वाला हम यहाँ पे कोइंसाइड दिया है, ये हम डिलीट कर लेते हैं। तो ये कहाँ तक कोइंसाइड दिया है वो हम देखते पहले। ये हम टोटल सर्कल निकालते हैं, तो ये हमें एज्यूम करना पड़ेगा कोइंसिडेंस का। उसके बाद हमें अभी ये पॉइंट एज्यूम करना है, तो ये लास्ट हो गया अभी हमारा। तो हम यहाँ पे एक्सिस वगैरह निकाल सकते हैं, आपको ये इजी जाएगा। तो यहाँ से हमें अभी ये जो सर्कल है ये पॉइंट हम इतना एज्यूम कर लेंगे, ऊपर से यहाँ तक डिस्टेंस जो है ये हम अभी थर्टी एज्यूम कर लेते हैं। ठीक है, तो हमारे सब ये अभी कंस्ट्रेंट हो गया। ये वाला टू फिफ्टी का डायमेंशन दिया था हमारा, ये पॉइंट से ये पॉइंट तक ये टू फिफ्टी है। सब डायमेंशन हमने दे दिए, सिर्फ ये वाला जो थर्टी का है वो हमने एज्यूम कर लिया, बाकी सब डायमेंशंस जिस थे उन्होंने वैसे दिए। अभी हम ये रिवॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे सरफेसेस में सेकंड ऑप्शन है रिवॉल्व का, रिवॉल्व सेलेक्ट करता हूँ। प्रोफाइल में ये प्रोफाइल, अभी यहाँ पे सेल्फ इंटरसेक्टिंग आ रहा है क्योंकि उसने जो एक्सिस ली है वो ये वाली ली है। हमें रिवॉल्यूशन एक्सिस ये वर्टिकल एक्सिस देनी है। अभी यहाँ पे ये एरर चला जाएगा। एंगल जो रहेगा वो थ्री सिक्सटी एंटर। ओके, तो हमारा इतना पोर्शन हो गया। अभी नेक्स्ट हमें ये ऊपर का निकालना है, तो यहाँ पे ये हाइट दी है ट्वेंटी की और ऊपर का डायमीटर है वन ट्वेंटी का। तो हम यहाँ पे ये मल्टी सेक्शन यूज करेंगे। तो मैं प्लेन सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से ऊपर के डायरेक्शन में twenty plus one fifty seven point five, मतलब ये one seventy seven point five हो गया, सॉरी टू फिफ्टी दिया है, two seventy seven point five. तो यहाँ से यहाँ तक ये ट्वेंटी का डिस्टेंस हो गया। आप मेजर भी कर सकते हो, यहाँ पे मेजर का ऑप्शन है। ये एज से यहाँ से यहाँ तक ये ट्वेंटी का डिस्टेंस है। अभी हम यहाँ पे एक सर्कल निकालेंगे जिसका डायमीटर यहाँ पे वन ट्वेंटी दिया है ऊपर के टॉप व्यू में, one twenty diameter sixty radius. अभी यहाँ पे मल्टी सेक्शन यूज करना है तो यहाँ पे हमें इसका बाउंड्री लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पे बाउंड्री पे क्लिक करता हूँ, सरफेस एज मैंने ये सिलेक्ट की, इसको ओके करता हूँ। उसके बाद multi section, section one and section two, इसको मैं ओके करता हूँ। तो यहाँ पे अभी ये ज्वाइन हो गया। तो ये आप वर्टाइसेस ले सकते हो या फिर आप यहाँ पे गाइड को भी प्रोवाइड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक गाइड को प्रोवाइड करता हूँ जो कि स्ट्रेट लाइन रहेगी। ये ज़रा सा टिल्ट कर लो, project three D element construction mode, ये सर्कल और ये सर्कल, जो गाइड कर्व रहेगा वो एक ही रहेगा, आपको जितना चाहिए आप दे सकते हो, पर एक स्केच में एक ही रहेगा। तो ये स्केच लिया मैंने। अभी यहाँ पे भी ड्रॉ करना है तो सेम फ्रंट व्यू लिया मैंने, Project three D element, construction mode, ये सर्कल और ये सर्कल, कंस्ट्रक्शन मोड ऑफ, ये पॉइंट से ये पॉइंट। आप एक ही स्केच में ड्रॉ करते हो तो एरर आता है। मल्टी सेक्शन सेलेक्ट किया, section one, section two, guide curve में first guide curve, second guide curve, coupling में यहाँ पे वर्टाइसेस सेलेक्ट कर लो, रेशियो से स्ट्रेट में हो जाएगा। ओके, वर्टाइसेस अभी इसको वर्टाइसेस नहीं है इसलिए ज्वाइन नहीं करेगा। अभी ये जो है ये हमने रिवॉल्व में क्यों नहीं निकाला, तो यहाँ पे आप रिवॉल्व में रिवॉल्व में भी निकाल सकते थे। यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन चाहिए थी और नाइन्टी का डायमीटर चाहिए था, सिक्सटी की रेडियस चाहिए थी, ठीक है, तो इसमें भी आप कर सकते हो। अभी हम नेक्स्ट ये जो हैंडल है वो निकालते हैं। हैंडल के लिए हमें पहले गाइड को यहाँ पे निकालना पड़ेगा। तो फ्रंट व्यू में हम गाइड को निकालेंगे। तो ये फ्रंट व्यू है, यहाँ पे स्केच में जाता हूँ, जो भी प्रोफाइल रहेगी आप निकाल सकते हो। पहले ये प्रोफाइल निकाली मैंने, इसको मैं फिलेट दे देता हूँ, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। फिलेट के डायमेंशन दिए उन्होंने, पच्चीस की रेडियस है पच्चीस, और यहाँ पे भी पच्चीस। उसके बाद हम डिस्टेंस देंगे, ये मैं पहले इसका रेफरेंस लेता हूँ, प्रोजेक्ट सिलॉट से होगा। ये जो कर्व है ये सर्कुलर है इसलिए वो यहाँ पे लेगा नहीं। फिर से एक बार ट्राई करते हैं हम, प्रोजेक्ट सिलॉट से नहीं हो रहा, ठीक है। अभी हमें ये डिस्टेंस देना है, नीचे से छियासठ का डिस्टेंस दिया है, हम ये वाला जो स्केच है वो नहीं लेते, ये जो जिसमें हमने ये स्केच रिवॉल्विंग स्केच निकाला था वो लेंगे। तो यहाँ पे मैं ये वाला प्लेन सेलेक्ट करता हूँ, स्केच में जाता हूँ और इसका रेफरेंस लेता हूँ क्योंकि हमें इंटरसेक्शन चाहिए। तो स्केच वन का यहाँ पे कंस्ट्रक्शन मोड ऑन किया ऑन किया मैंने और फिर से ये प्रोफाइल निकालता हूँ, परपेंडिकुलर, ये इसको पैरेलल। पच्चीस की रेडियस है, यहाँ से यहाँ तक, सेम यहाँ से यहाँ तक पच्चीस एंटर, ये भी पच्चीस एंटर। उसके बाद हमें इंटरसेक्शन का पॉइंट चाहिए, तो यहाँ पे मैं एक पॉइंट निकालता हूँ, कंस्ट्रक्शन मोड ऑन करता हूँ, स्केच टूल्स, वो ये लाइन पे भी कोइंसाइड कर लेता हूँ। और एक उसके बाद हम डिस्टेंस देंगे दोनों के बीच में, यहाँ पे सतहत्तर पॉइंट पाँच की लेंथ दी है, ये वाली सतहत्तर पॉइंट पाँच। उसके बाद ऊपर से तिरसठ की लेंथ है, ये वाले पॉइंट, ये पॉइंट से राइट क्लिक करके वर्टिकल मेजर डायरेक्शन छियासठ। उसके बाद ये नीचे का जो पॉइंट है ये पॉइंट से बॉटम तक वर्टिकल मेजर डायरेक्शन पैंसठ, छियासठ सॉरी। उसके बाद हमें ये वाला डिस्टेंस अभी देना पड़ेगा, यहाँ पे नब्बे का एंगल लिया है तो हमें ये वाला डिस्टेंस अभी दिया नहीं है उन्होंने, तो ये हमें एज्यूम करना पड़ेगा कि हैंडल कितना बाहर आना चाहिए। टॉप व्यू में भी नहीं दिया, यहाँ पे भी नहीं दिया, तो हम इतना ये ऐड कर लेंगे।
ये ऑलरेडी नाइन्टी डिग्री है। ये हम एक राउंड फिगर कर लेते हैं वन एटी। अभी ये जो अंदर का पोर्शन है ये हम इंटरसेक्ट करेंगे इसको, क्योंकि बाद में हमें स्प्लिट करना पड़ेगा तो वो इजीली स्प्लिट हो जाएगा। अभी ये जो हमने स्केच निकाला उसके ऊपर हमें प्रोफाइल निकालनी पड़ेगी और बाद में हम स्वीप करेंगे। तो यहाँ पे हमें प्लेन लेते हैं, प्लेन सेलेक्ट किया, कर्व सेलेक्ट करता हूँ और ये वाले एंड पॉइंट पे हमने एक प्लेन बना लिया। इसके ऊपर प्रोफाइल हमें निकालनी पड़ेगी। प्रोफाइल देखते हैं क्या है। यहाँ पे आप साइड व्यू देखोगे तो यहाँ पे ये इलिप्स का प्रोफाइल दिया है, ट्वेंटी फाइव बाय टेन का डिस्टेंस है। तो इलिप्स सेलेक्ट करता हूँ, रेफरेंस लेना पड़ेगा हमें पहले, प्रोजेक्ट स्लॉट, इलिप्स, ये पॉइंट्स है major axis and minor axis, horizontal distance and vertical distance. Twenty five दिया है, ट्वेंटी फाइव और ये वाला टेन दिया है। इलिप्स को कंस्ट्रेंट करने के लिए आपको तीन चीजें देनी पड़ेगी। एक तो horizontal distance, horizontal axis, major axis, minor axis और ये वर्टिकल या फिर हॉरिजॉन्टल है। ओके, तो ये तीन चीजें आपको देनी है। उसके बाद सेम स्वीप सेलेक्ट किया मैंने, यहाँ पे प्रोफाइल सेलेक्ट करता हूँ और ये वाली गाइड को इसको मैं ओके करता हूँ। अभी हम अंदर का पोर्शन स्किप कर स्प्लिट कर लेंगे। स्प्लिट सेलेक्ट करता हूँ या फिर आप ट्रिम भी कर सकते हो, ट्रिम से ऑटोमेटिकली ज्वाइन भी हो जाएगा। ट्रिम सेलेक्ट करता हूँ मैं, एक ही वक्त दोनों हो जाएंगे, इसके अंदर का पोर्शन भी ट्रिम हो जाएगा और इसके अंदर का भी। ये सरफेस और ये सरफेस दोनों का अंदर का पोर्शन जा रहा है, इसको ओके करता हूँ। अभी हम ये ऊपर का जो इसका माउथ है वो बनाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें ये वाला पोर्शन जो रहेगा ये हमें कट करना है।
तो हम पहले टॉप व्यू में एक प्रोफाइल बनाते हैं ये वाले प्लेन पे। जितना पोर्शन हमें कट करना पड़ेगा उतना रेफरेंस लेंगे पहले आउटर सर्कल का, इसे हमें कट करना है। दोनों के बीच में एंगल दिया सेवेंटी फाइव का, रेडियस है टेन की। पहले रेडियस देते हैं एंगल सेवेंटी फाइव, ये सिमेट्रिक करेंगे ये एक्सिस और ये एक्सिस, राइट क्लिक करके अलाउ सिमेट्रिक लाइन, फिर टेन की दी है। उसके बाद डिस्टेंस दिया उन्होंने सेवेंटी फाइव का, ये पॉइंट से ये रेडियस तक, ये पॉइंट से इसके रेडियस के सेंटर पॉइंट तक सेवेंटी फाइव, एंटर। ठीक है, ये हमारा कंस्ट्रेंट हो गया। अभी इसको मैं एग्जिट करता हूँ। अभी इसका जो नीचे ये वाला जो पोर्शन है ये हमें कट करना है, तो हमें फ्रंट व्यू से कट करना पड़ेगा। ये से ये थर्टी सेवन दिया है, ये हम देखते हैं ये थर्टी सेवन है क्या, thirty seven point zero nine. तो हमें ये या फिर ये आप दे सकते हो या फिर ये आप दे सकते हो। तो हमें ये वाला क्लियर दिख रहा है कि थर्टी सेवन यहाँ पे दिया है, तो हम ये थर्टी सेवन कर लेते हैं। फ्रंट व्यू सेलेक्ट किया मैंने, ये पॉइंट पे मैं कोइंसाइड करता हूँ, सेम ये पॉइंट पे, कोइंसिडेंस रेफरेंस लिया मैंने यहाँ पे। इसके बाद ये प्रोफाइल ड्रॉ की जो हमें कट करना है, हमें हाइट देनी पड़ेगी। इसकी हाइट दी है क्या, हाइट ट्वेंटी की दी है। ये पॉइंट से ये पॉइंट तक ट्वेंटी एंटर। अभी नीचे भी हमें फिलेट देनी पड़ेगी, फाइव की फिलेट देता हूँ मैं। ऊपर टेन दिए थे तो हम यहाँ पे भी टेन देंगे और ये हम एक्सट्रूड करके स्प्लिट कर देंगे। स्प्लिट सेलेक्ट किया मैंने। हमें यहाँ पे ट्रिम नहीं करना है क्योंकि ये वाला पोर्शन हमें नहीं चाहिए, ये हम हाइड कर लेंगे। एलिमेंट्स टू कट, ये सरफेस कटिंग एलिमेंट, ये वाला, इसको ओके किया, ये हम पोर्शन हाइड कर लेंगे। अभी यहाँ पे आप देखोगे तो ये सर यहाँ पे ये कट हो गया। अभी ये पोर्शन और ये पोर्शन हमें ज्वाइन करना है, तो यहाँ पे सबसे पहले बाउंड्री लेते हैं, सरफेस एज ये ली, लिमिट हमें यहाँ पे देनी पड़ेगी, ये पॉइंट और ये पॉइंट। तो इसके अंदर का आप यहाँ से फ्लिप भी कर सकते हो, इसको मैं ओके करता हूँ। अभी ये पॉइंट और ये पॉइंट हमें ज्वाइन करना पड़ेगा जो कि गाइड का होगा। तो सेम फ्रंट व्यू में यहाँ पे साइड व्यू में एक लाइन निकलता हूँ, रेफरेंस लेना पड़ेगा, project three D element, construction mode, ये स्केच का और ये वाले स्केच का कोइंसिडेंस, ये पॉइंट और ये पॉइंट कोइंसाइड, सेम ये पॉइंट और ये पॉइंट कोइंसाइड। ये हमारा गाइड का हो गया।
अभी हम मल्टी सेक्शन यूज करेंगे। मल्टी सेक्शन, सेक्शन वन और सेक्शन टू। डायरेक्शन एक बार देख लो। यहाँ पे आप प्रीव्यू करते हो तो ये ऐसे ज्वाइन हो जाएगा। जब आप गाइड को देते हो तो ये गाइड को से पास हो जाएगा। ठीक है, अभी यहाँ पे आपको एजेस आप देखोगे तो ये बहुत सारे एजेस आ गए, हमें यहाँ पे ही चाहिए। तो यहाँ पे कपलिंग की जगह पे, कपलिंग में रेशो की जगह पे वर्टाइसेस सेलेक्ट कर लो। तो यहाँ पे एक दो वर्टाइसेस है, तो यहाँ पे दो एजेस आपको मिल जाएंगे। अभी आपको यहाँ पे भी गाइड को बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पे टेंजेंसी देखते हैं। ठीक है, दो एजेस ठीक है। वर्टिसेस में आपको और यहाँ पे गाइड को बनाना पड़ेगा, इसलिए वो नहीं आएगा। देखते हैं एक बार, यहाँ पे डायरेक्टली लाइन लेके ये पॉइंट और ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, तो ये वायर फ्रेम में आप ऐसे काम कर सकते हो। Multi section, section one, section two, preview, spine, यहाँ पे कपलिंग में vertices, first second and third guide का रेशो ही सेट होगा। ठीक है, ये ज़्यादा स्मूथ नहीं है ये वाला कर्व जो है, इसलिए वो नहीं लेगा। यहाँ पे एक और एक ऑप्शन है ब्लेंड का, curve one, curve two, preview. यहाँ पे क्लोजिंग पॉइंट है, आप क्लोजिंग पॉइंट दे सकते हो। कपलिंग यहाँ पे वर्टिसेस ये सेम आएगा एरर। स्पाइन में ये वाली स्पाइन, ठीक है, वो एजेस आ रहे हैं। तो यहाँ पे हम मल्टी सेक्शन ही यूज़ करते हैं, सेम एरर आ रहा है वो, ये स्केच और ये स्केच। गाइड को मैं ये वाला गाइड को, उसके बाद यहाँ पे कपलिंग में रेशो इसको ओके करता हूँ। तो ऐसे आप टोटल सरफेस अलग अलग सरफेस बना के एक ऑब्जेक्ट बना सकते हो। तो ये स्केचेस जो है वो आप हाइड करके ले सकते हो। इसके बाद हमें जॉइन ऑपरेशन करना पड़ेगा। ये सरफेस, ये सरफेस, थर्ड सरफेस। उसके बाद इसको मैं ओके करता हूँ। एक बार हाइड करके देख लो टोटल हाइड हो रहा है कि नहीं। यहाँ पे अभी टोटल हाइड हो रहा है। तो यहाँ पे मैं पार्ट डिजाइन में जाता हूँ। उसके बाद हमें थिकनेस ऑप्शन सेलेक्ट करना है। थिक सरफेस, ये वाला सरफेस सेलेक्ट किया मैंने और यहाँ पे मैं टू एम एम का रिवर्स डायरेक्शन में करते हैं। थिकनेस ज़्यादा हो रही है, पॉइंट जीरो वन की थिकनेस दी मैंने अभी। अभी ये जो है यहाँ पे इसके चांसेस ज़्यादा आ रहे फेल होने के, और यहाँ पे भी। तो हम एक बार क्या करते हैं, इसको डिफाइन इन वर्क ऑब्जेक्ट करते हैं। यहाँ पे फिलेट दे के देखते हैं, generative shape design edge fillet, क्योंकि हमें यहाँ पे ट्रिम किया था हमने ये वाली एज और ये वाली एज, यहाँ पे टू एम एम की फिलेट देके।
पॉइंट जीरो वन ही देंगे, जीरो टू जीरो टू में भी नहीं, जीरो टू में भी नहीं आ रहा, जीरो वन ही यहाँ पे हो रहा है। इसको भी पॉइंट जीरो वन की थिकनेस आ गई। इसको हम यहाँ पे मटेरियल अप्लाई कर करके इसका रेंडरिंग कर सकते हैं। यहाँ पे मैं पेंटिंग में जाके या फिर यहाँ पे प्लास्टिक वगैरह अप्लाई मटेरियल, उसके बाद शेडिंग विथ मटेरियल, प्लास्टिक हमने अप्लाई किया है। इसके बाद आप रेंडरिंग कर सकते हो। इसका जो भी ओरिएंटेशन रहेगा वो आपको रोटेट करके रेंडर करना है। यहाँ पे रेंडरिंग के लिए टाइम लगेगा, अराउंड एक मिनट इसको टाइम लगेगा, एक मिनट भी नहीं लगेगा, हो जाएगा। तो जब आप रेंडरिंग करोगे तो आपको एग्जैक्टली आइडिया आएगा, जो भी आपने प्रोडक्ट बनाया वो रियल लाइफ में भी वैसे ही दिखेगा। अब इसका मैंने लाइट वगैरह एडजस्टमेंट किया नहीं है और क्वालिटी भी बहुत कम है, आप हाई क्वालिटी भी रख सकते हो। रेंडरिंग का मैंने लास्ट वीडियो दिखा था आपको, हेलमेट का रेंडरिंग कैसे करते हैं, तो उसमें हाई क्वालिटी वगैरह कैसे सेट करना है, बैकग्राउंड इमेज कैसे चेंज करना है, तो वो आप वीडियो फिर से देख सकते हो। यहाँ पे आप देखोगे तो इसकी रिफ्लेक्शन वगैरह यहाँ पे आपको मिल गई है। इसका आप रेंडर एरिया जो है वो भी आप कम करके टाइम सेव कर सकते हो रेंडरिंग का।
इसका भी रेंडरिंग कंप्लीट हुआ है। ये आप यहाँ से सेव कर सकते हो। मैं अभी डेस्कटॉप पे सेव करता हूँ, जे पी जी हाई क्वालिटी। इसको आप नंबर वगैरह या फिर नाम वगैरह देके सेव कर सकते हो। ओके, तो ऐसे इसका सरफेसिंग में आप मॉडल बना सकते हो। ओके, कोई भी डाउट वगैरह रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो। Thank you.